दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जब कोई शादिशे दावरात आपसे शारेरिक संबनाना चाहती है तो वे इशारे आपको जरूर देती है कहीं ऐसा नहों कि शादिशे दावरात या भावी आपसे शारेरिक संबनाने के लिए इशारे दे रही हो ल इसे चार इशारों के बारे में जो कि हर शादिशेदा अवरत देगी अगर वो आपके साथ फिजिकल होना चाहती होगी तो तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं आधे नामरेगदwork कि आपको बारबाट टच करना दोस्तों अगर कोई वी औरत किसी भी वहाने से बातों बातों में आपको बारबाट कार रही हो तो यह आपके लिए बहुत थी बड़ा इशारा है क्योंकि कोई भी और यह लड़की उस इसी को नई को टच करती है। इसकी वहाव करीब आना चाहती है पर अगर आप उनको कोई रिस्पांस नहीं दे रहे होंगे तो कुछ टेम बाद वह आपसे दूर जाने लगेगी क्योंकि कोई भी शादिशुदा और या भाविस ज्यादा दिनों तक सामने से इशारे या कोशिश नहीं करती तो आपको भी उनसे अच्छे अच्छी बाते करनी होगी कभी गभी हसी मजाग मस्ती या फिर डबल मिनिंग वाले बाती भी करनी होगी बातों बातों में आप भी उन्हें टच करना इस्टाट कर दीजिए और अगर वो आपके साथ कमफर्टेबल फेल कर रही है तो 100% पकी बात है कि वो बढ़ाना चाहती है नंबर दो इमोशनल होना अगर कोई भी अवरत आपसे उनकी सारी परिशानी बताती हो या फिर उस बात से दुखी होती हो कि उनका पती उनसे प्यार नहीं करता वह हमेशा अकेला पन फिल करती है अगर ऐसी कोई भी बात वो आपके सामने करे तो इसका मतलब यहाँ है कि वो आपका प्यार पाना चाहती है दोस्तो हर एक औरत को फिजिकली संबंद की बहुत जरूरत होती है और ऐसे में अगर उनका पती उन पर ध्यान नहीं देगा तो वहाँ औरत किसी और को यह इशारे देगी और आपको अगर यह इशारे देती है उन्हें सपोर्ट करिए उनके साथ रहे उनसे प्यार करिए जब आप किसी औरत के साथ एक बार फिजिकल हो जाएंगे तो फिर हमेशा आपसे प्यार करेगी दोस्तों अगर कोई भी औरत आपके सामने एमोशनल परेशन होती है तो उस टाइम आप उनका हाथ पकड़ सकते हो आपके 3. relationship की बाते करना, कोई भी भाभ या वरत आपके साथ ऐसी बाते करती है, जैसे कि आपकी पहले कोई girlfriend तो नहीं है, या फिर आप किसी से किसी के साथ relationship में तो नहीं हो, तो इसका सिदा मतलब यहाँ है कि आपके साथ वहाँ संबनाना चाहती है, इसलिए वो जानना चाहती है कि आप किसी और से प्यार करते हो या नहीं तो आप उन्हें इस तरह का जवाब दीजिए कि नहीं भावी मुझे सिर्फ आप जैसी लड़की चाहिए आप जैसी मुझे अभी तक कोई नहीं मिली काश आपकी अगर शादी नहीं हुई होती तो मैं सिर्फ आपी से शादी करता और आपसे बहुत प्यार करता था दोस्तो ये बाते बोलने के बाद अगर औरत आपसे खुश है तो इसका मतलब यह है कि वो आपका प्यार पाना चाहती है नम्बर चार आपसे घंटो बाते करना दोस्तों क्या आपको पता है कि शादिशी दवरत किसी ऐसे इनसान के साथ बात करना भी पसंद नहीं करती जिसे वो नापसंद करती हो या जो इनसान एकदम अजनवी हो पर अगर कोई अवरत आपसे हर बार सामने से बात करने की कोशिश करती है या आपसे बात करते करते उन्हें बिल्कुल भी टाइम का पता नहीं चलता है तो वहाँ आपको बहुत ज़्यादा पसंद करती है अब आप भी उनसे मज़ा करिए जिससे कि वो भी आपसे जल्दी से जल्दी घुल मिल जाए बातों बातों में उन्हें टच करना स्टाट कर दीजिए उनकी बातों को इंटरेस्ट लेकर सुनिए कभी-कभी उनकी तारीफ करिए आपके ऐसा करने से औरत बहुत ज़्यादा खुश होगी और उनके इन इशारों को आपको भी समझना होगा